Hey, hello everybody, welcome back with a new video, मैं रविन सिंग एक बार, फिर से आप सब का स्वागत करता हूँ, हम सब के YouTube चैनल पे जिसका नाम है Technical Abhi So guys, Marketing Analysis, Part No. 3 में आपका स्वागत है, इससे पहले Part 2, Part 1 अप्लोड कर चुका हूँ, नहीं देखे हैं, आई बटन में लिंक मल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मल जाएगी सारी जानकारी लिंक्स के साथ आज की इस वीडियो में हम लेने वाले हैं News Impact पे Live Trade वो भी $1000 की, वीडियो को मिस्मत करना, लास्ट तक देखना बहुत जादा, इंपोर्टन होने वाला है, आज से पहले भी content इंपोर्टन हुआ था, और बहुत जादा प्यार मिलाता, लास्ट टू पार्ट को भी और इस प जिसका Impact में दिखाता हूं क्या हुआ था, तो मोबाइल को रखते हैं साइब में, आते हैं हमारे डिक्स्टॉप पे, यहां पे आप देखेंगे 6.15 के बाद हमें बखुत बड़ी candle में ली है, ग्रीन कलर की, मतलब Marketing Impact पढ़ना स्टार्ट हो गया था, 6.15 पे ही हमारा जो Graph है उसने काफी सादा Movement नेने स्टार्ट कर दिये थे, जो कि हमें पता है, जैसे एक बड़ी News Release होती है, तो बहुत बड़े Candles आपको मिलने स्टार्ट थे, लास्ट पार्ट में हमने सीखा था, कि जैसे ही News Release होकी, तो Market most probably एक डिरेक्शन में जाएगा अगर जाना स्टार्ट करत है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, ग्रीन कलर के आपको candle मिली, नहीं एक रेड कलर की candle बहुत बड़ी थी, मिडल में finish होती है, फिर ग्रीन, ग्रीन, ग्रीन and then red, आप Market down trend में चल रहा है, तो यहाँ पर यह ज़रूरी नहीं है, कि अगर एक trend market ने पकड़ा है, तो वो change नह बड़ूरी है, कि Market, जो trend पकड़ेगा ना, उसी trend में काफी टाइम दग रहने बाला, लेकिन इतना कोई शौर नहीं है, कि भाई, अगर मैं उपर जा रहा हूँ, नहीं, नीचे भी जा सकता, नीचे जाएगा, तो नीचे ही जाएगा, लेकिन जब वो trend जो change करेगा ना, तो direction भी change करेगा, दोस्तों, जैसे कि आपको support and resistance के बारे में बताएगा, यहाँ आप जिखेंगे, support यानि कि S1 को break कर दिया है, particular candle ने, और S2 को भी break करने की line में, तो यह support S1 को हम बोलेगी, तो यह support 1, support 2 को भी break कर दिया है, market का trend आप देख सकते है, probably, और आपको guess करने के लिए अगर बोला जाए, तो मैं आपको हमेशे recommend करता हूँ, एक minute के लिए तो मज जाए याप, आप जाएगे minimum 3 minutes के लिए, maximum 1 hour के लिए, इसमें अगर आपको marketing impact या news impact के साथ ट्रेड लेनी है, तो beneficial रहेगा आप लोगो, कि लिए तरो इस काफी साथ risk में रहेगी आपकी trade, live trade ले बहुत नीचे आगया है, now we are waiting कि ये जो green color की candle है, अगर ये hit कर जाती है हमारे S1 को, तो फिर मुझे लगता है हमें upward direction के लिए जाना चाहिए, नहीं hit करती है, तो हम जाएगे downward direction के लिए, भाई हमारा funda बिलकुल clear है, और हमेशे clear रहो यार, trading के मामले में, okay, हो सकता है, पा okay, green color के काफी बड़ी बन गई है candle, and then, काफी दादा fluctuation से मेर पास 3 second बचे, okay, so we got the red candle, तो हम जाएगे 3 minute के लिए downward direction में, तो यहाँ पे आप मेरा PC की screen देख सकते है, और 1 minute का chart selected है, 1000 dollars की trade selected है, 3 minute के लिए मैं जा रहा हूँ downward direction में, मैंने जो trade है, वो place कर दी है, अब मैं करता कर दे है, तो भाई, लगबग लगबद, 78 या फिर 80 के आसपास मान लो, भाई, अगर 80 का rate मान दे हो, तो 80,000 हुए, अब भाई, मैं कहूंगा, यह जो stand है, घर में मत करना, बहुत बड़ा loss हो सकता है, यह जो वीडियो है, सिर्थ देखो, enjoy करो, और हमेशा money management का use करो, risk management का use करो trade देते time, friends, इस trade को finish होने में अभी तीन मिनट बाकी है, लगबग लगबग धाई मिनट बाकी होंगे, तब तक पिछले कुछ वीडियो के, जो part 1 और part 2 की नीचे comments आयो थे, उसका reply कर देता हूँ, तो भाई, बहुत common comments से, बहुत सारे common queries थी, वो यह, कि news impact, कहां से हम check क कर सकते हैं, सबसे पहली बात, कहां से चेक कर सकते हैं, कैसा हमें बदा लेगें कि आप कि नहीं news impact आने वाले है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले news चेक करनी है, news कहां से चेक करोगे आप, investing.com, website पे जाओ, economical calendar का more के अंदर click करोगे, तो economical calendar का section मिल जाएगा, separately भी मिल जाता है, अगर आप website view में जाओगे, ठीक है, अगर mobile को एक desktop वर्जन में रखोगे तो मिल जाएगा, अधर वाइट desktop पे बिचाओगे तो भी मिल जाएगा, mobile में economical calendar का भी section मिल जाएगा, more section में, तो अब आपको क्या करना है, वहां से आपको news देखनी है, three bulls की और वो भी major impact वाली, कौन से news जादा impact डालती है market की उपर, इसकी उपर भी video देखा हूँगा, in future run वाले time में, as promise किया था भाई, आप लोगों से, एक दे टेडिंग को असान करूँगा, और उसी रास्ते को ज़रूर होगी एक दे, तो भाई, अभी देखेंगे, फिलाल काफे ज़रा down आगया market, as I predicted, कि यहां से down होने के chances हैं, अगर हमारा break हुआ था support level 2, यानि support 1 break हुआ था, support 2 break हुआ था, it means कि हमारे जादा तर chances down जाने के हैं, यहां भी आप चेक्क कर सकते हैं, जैसा कि आपने देखा कि हमारी जो prediction है, उससे नीचे ही अभी, यानि कि profit में ही a trade, and let see what will happen, हाँ, कुछ fluctuations हैं, लेकिन आपको पता है, fluctuations आपको देखने को मिलेंगे, जब बात आती है news impact की, marketing impact की, marketing fluctuations की, marketing analysis की, तो भाई, मजा आएगा, अगर पिछले दो पार्ट नहीं देखे हैं, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि भाई, देख लो, miss मत करना, और let's see कि कि क्या होत है, history को, लेकिन आप, मुझे लगता है, काफी, काफी, तो भाई, काफी, बड़े major difference है, हमने close की है, ऐसा भी निया कि भाई, बहुत, छोटे difference है, काफी बड़े difference है, काफी बड़े difference है, और उमीद करता हूँ कि भाई, आप इतनी बड़ी दो ट्रेटी लेंगे, छोटी ट् चैनल, और तेम शोटो टेच वाई, कि अट यू यू नोट टिल लेंगे.